दोस्तों, सादर अभिवादन। 21 जून अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। इसी योग दिवस के उपलक्ष्य में आज हमारे साथ मौजूद हैं योगाचार्य, yoga कोच, योग प्रशिक्षक, कुछ भी नाम दें, डॉक्टर युद्धवीर। डॉक्टर युद्धवीर अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बना चुके हैं। यूरोपियन कंट्रीज में जा रहे हैं आप?
जी जी।
हाँ, और इन्हीं से जानते हैं। डॉक्टर युद्धवीर जी, सबसे पहले तो हमारे स्टूडियो में स्वागत है। एनजेपी परिवार आपका स्वागत करता है।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब।
और हम चाहेंगे हमारे दर्शकों को आप खुद अपना परिचय दें, योग विधा में आपने कहाँ तक क्या-क्या उपलब्धि हासिल की है और अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस मंच पर आप जा रहे हैं।
आ, मैं अभी योग में 2009 में पूज्य स्वामी जी रामदेव जी महाराज से जुड़े थे। उसके बाद से एमए किया और एमए के साथ फिर नेट किया, नेट के बाद में फिर पीएचडी हमने की योग में। साथ ही साथ में योगासना भारत जो एक संस्था आज रजिस्टर्ड है खेल मंत्रालय के साथ में, जिसमें सारे योग एक जो बहुत बड़ा परिप्रेक्ष्य था अपने आप में, उसमें से योगासना गेम को निकाला गया बाहर और योगासना गेम का पूरा संचालन योगासना भारत के माध्यम से हो रहा है, जिसमें हमने योगासना कोच के लिए वहाँ पे ट्रेनिंग ली और अभी हाल ही में योगासना कोच का एक पूरा प्रोटोकॉल एनआईएस पटियाला में वहाँ पे चला, जिसमें पूरे देश भर के 140 के आसपास आए लोग वहाँ पे भाग लेने के लिए।
जी।
तो उसमें मुझे चौथा स्थान मिला और उस चौथे स्थान के साथ में मुझे फिर यूरोप का एक जिम्मा दिया गया, क्योंकि एक चैंपियनशिप करवानी ऑल ओवर वर्ल्ड के लिए, वर्ल्ड चैंपियनशिप, ताकि हमारा ये गेम ओलंपिक में शामिल हो, ये ध्येय लेके हम चल रहे हैं।
जी, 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 जी। ये दे लेकर चलो।
जी, तो हमें जिम्मेवारी मिली है कि हम वहाँ जाके और अपना जो सेवा दें, ताकि लोगों को जोड़े योग के खेल से, योगासना से, और उसको फिर चैंपियनशिप में कन्वर्ट करवा पाएँ।
ये डॉक्टर युद्धवीर अपने गांव का परिचय, कहाँ जन्मे, कहाँ पले बढ़े, वो थोड़ा सा उस गांव का नाम, उस माटी का नाम जरूर बता जन्मभूमि का।
मेरा गांव का नाम मेरा गांव का नाम बंगड़वा गांव है, जो यहाँ से मात्र आठ से दस किलोमीटर है, लेकिन नाम सुनने में नहीं आता क्योंकि हम पुराना गांव सहारनवास बोलते हैं। मैं वहाँ से मतलब हूँ और अभी हाल ही में शक्तिनगर रेवाड़ी में रह रहे हैं। और
तो हम कह सकते हैं रेवाड़ी के लाल, रेवाड़ी की माटी के लाल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर योग विधा का प्रचार प्रसार करने अब पहुंचेंगे। कब जाना है
ये आने वाले समय में भी तय होगा।
अभी तय होगा। तो भारत में, हरियाणा में, रेवाड़ी में, यहाँ तो इनकी ख्याति है ही, पर जल्दी हम इनको अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भी देखेंगे। आज हमने इनको आमंत्रित किया है योग दिवस के उपलक्ष्य में। पहले हम आपसे योग प्रोटोकॉल के अनुसार जो कार्यक्रम होने हैं 21 जून को, वो थोड़ा सा बताइए, फिर फिर हमारे कुछ सवाल होंगे वो आपसे हम सवाल करेंगे।
जी जी जी।
और अब हम आपसे मैं विदा लेता हूँ, आप मंच संभालिए।
जी जी धन्यवाद।
ठीक।
जो योग की जो बात है विश्व योग दिवस की, उसकी पूरे देश में चारों तरफ धूम है और हरियाणा में विशेष रूप से, क्योंकि हरियाणा में हरियाणा योग आयोग का गठन हो चुका है और उस योग आयोग के माध्यम से पूरे हरियाणा के अंदर आज के दिन लगभग एक हज़ार व्यायामशालाओं में योग के एक परचम लहराया जा रहा है। वहाँ पे योग प्रशिक्षक नियुक्त किए गए हैं। डॉक्टर जयदीप आर्य जो चेयरमैन है हरियाणा योग आयोग के, वो योगासन खेल के साथ में पूरे हरियाणा के अंदर क्या पूरे देश में इस काम को बढ़ाने का काम कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं विश्व योग दिवस के प्रोटोकॉल की। जो प्रोटोकॉल है पूरे दुनिया में एक जैसा प्रोटोकॉल किया जाएगा, जो प्रोटोकॉल 45 मिनट्स में कंप्लीट होगा। इस प्रोटोकॉल को ऐसे तरीके से बनाया गया है कि 8 साल से लेकर और 80 साल तक का बुजुर्ग व्यक्ति भी इसको कर सकता है आसानी से। इसमें प्रार्थना से शुरुआत करके खड़े होकर करने वाले जो सूक्ष्म vyayam है पहले वो करते हैं, उसके बाद कुछ खड़े होकर करने वाले आसन होते हैं, उसके बाद बैठ के करने वाले आसन हैं। इसमें बैठ के करने वाले आसन के बाद फिर पेट के बल लेट के करने वाले आसन हैं, कुछ आसन पीठ के बल लेट के करने वाले आसन हैं। साथ में कपालभाति क्रिया, कुछ अपने प्राणायाम भी बोल लेते हैं इसको, वैसे पुराने टेक्स्ट में इसको क्रिया बोला गया है। तो कपालभाति क्रिया के साथ में फिर प्राणायाम की बारी आती है, उसमें प्राणायाम का समावेश है और ध्यान रखते हुए आखिर में ध्यान का जप करते हुए और फिर शांति मंत्र के साथ में इसका समापन किया गया है। हमारे लिए बड़ी गर्व की बात है कि yoga दिवस जो है हमारे भारत की देन है और आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के प्रयास से, पूज्य स्वामी रामदेव जी के महाराज जी के प्रयास से आज ये पूरी दुनिया में हम सिर उठा के कह सकते हैं कि yoga हमारी देन है। तो आइए कुछ अभ्यास करते हैं yoga प्रोटोकॉल के। तो शुरुआत करते हैं बैठ के, एक बार मंत्रों के साथ में शुरुआत करते हैं इसकी। <clears throat> तो किसी भी अपने आसन में सुखपूर्वक जिसमें बैठ सके आसानी से, उसमें बैठ जाएं साधक अपने, और मंत्र के साथ में आगे बढ़ते हुए फिर इस प्रोटोकॉल को शुरुआत करते हैं। प्रोटोकॉल का हम समय को देखते हुए संक्षिप्त रूप में थोड़ा सा अभ्यास करेंगे। शुरुआत होती है मंत्रों से। मंत्र सबके साथ में चलने का भाव, सबको साथ में लेकर चलने का भाव, सहजता के साथ हाथ जोड़ते हुए ओम संघ गच्छम संवद्वं संवो मनांसि जानताम देवा भागम यथा पूर्वे संजानाना उपासते। ओम। ये मंत्र का भाव सभी को साथ लेके चलें, मिलकर बोलें, अपने पूर्वजों की भांति हम ज्ञानी बने, उनके दिखाए मार्ग पर चलें। ये मंत्र के साथ में इसमें जब भी yoga अभ्यास हम करते हैं तो पहले सारे ज्वाइंट्स की मूवमेंट के लिए अभ्यास करना होता है। उसी तरीके से सहज भाव से इस प्रोटोकॉल को बनाया गया है। इसमें फिर सूक्ष्म अभ्यास से शुरुआत करते हैं। सहजता के साथ सभी साधक इसमें खड़े हों और आराम से फिर इस अभ्यास को हम करेंगे। इसमें सबसे पहले नी सॉरी अपने नेक रोटेशन से शुरुआत करते हैं। नेक रोटेशन, इसमें चारों तरफ नेक की मूवमेंट होती है। श्वास के साथ में सारे अभ्यास करने होते हैं, क्योंकि प्राण ही ब्रह्म है और प्राणों के साथ में लेके हमें चलना है। प्राण में हर अभ्यास के साथ में प्राणों का संचय हो अपने शरीर के अंदर। सहजता के साथ श्वास को खाली करते हुए गर्दन नीचे, श्वास को भरते हुए गर्दन ऊपर। लेकिन ध्यान क्या रखना है, जिनको सर्वाइकल की समस्या है उनको आगे नहीं झुकना है। ऐसे ही दूसरे राउंड में गर्दन को पूरा टर्न करेंगे राइट साइड, धीरे से वापस आते हुए लेफ्ट साइड, सहजता के साथ वापस इनहेल करेंगे पूरा और राइट में डाउन, धीरे से वापस और लेफ्ट में डाउन। ऐसे इसका दो दो रोटेशन कम से कम हम करते हैं, लेकिन हम अपना फिलहाल थोड़ा थोड़ा अभ्यास इसका कर रहे हैं। फिर नेक रोटेशन का अभ्यास है। गर्दन को नीचे करते हुए राइट साइड से श्वास को भरते हुए पूरा रोटेट करेंगे, ऐसे ही लेफ्ट साइड से रोटेट करेंगे, लेकिन सावधानी के साथ। जिनके भी सर्वाइकल की समस्या है उनको गर्दन को आगे नहीं झुकाना, ये ध्यान रखना अपना। इसके आगे बढ़ते हैं, गर्दन का हमारा अभ्यास हुआ, उसके साथ में जो अपने शोल्डर्स का है उनका रोटेशन करते हैं। शोल्डर्स को मजबूत करते पहले दोनों पैरों में एक समानांतर फासला रखते हुए दोनों हाथों को सहजता से उठाएंगे और पूरा श्वास भरते ऊपर हथेली बाहर की तरफ रखते हुए और धीरे धीरे वापस। ये हुआ स्कंद खिंचाव, अपने कंधों के खिंचाव के अभ्यास। दूसरा अभ्यास इसी में क्या है, रोटेट करने का। जो शोल्डर में फ्रोजन शोल्डर की समस्या होती है, देखो इतने परफेक्ट तरीके से बनाया गया प्रोटोकॉल कि छोटे-छोटे सारे जॉइंट्स का मूवमेंट भी हो जाए साथ में। दोनों हाथों को साइड से उठाते हैं, इसमें मोड़ते हैं और नीचे कोहनी मिली हुई हो यहाँ पे श्वास खाली, और श्वास को इनहेल करते हुए पूरा पीछे और रोटेट करते हैं ऐसे आगे आके एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल। ऐसे ही पीछे से भी रोटेट करेंगे, एक बार पूरा रोटेट करेंगे। ये अपने फ्रोजन शोल्डर की समस्या के लिए बहुत अच्छे अभ्यास हैं, छोटे-छोटे अभ्यास, रिलैक्स। ये अपने कंधे के अभ्यास की। अब थोड़ा सा कटी का अभ्यास, कमर का। थोड़े से पैर को खोलते हैं, दोनों हाथ सामने करते हैं और पूरा ट्विस्ट करते हैं पीछे, धीरे से वापस, श्वास खाली करते हुए दूसरी तरफ वापस, रिलैक्स। अब नी का भी, नी मोमेंट भी हमें करना है, तो नी के लिए क्या करेंगे, दोनों हाथ सामने, लेकिन ध्यान रहे जिनको घुटने में ज्यादा दर्द है उनको इस पे प्रेशर नहीं डालना है। सांस भरेंगे, इनहेल, और धीरे से चेयर पोज पे मजबूती महसूस करें घुटनों की, पैरों की, और सहजता के साथ वापस। एक बार और करके देख सकते हैं हम, डाउन एंड रिलैक्स। तो ये जो अभ्यास हमने किए, ये खड़े होके करने वाले सूक्ष्म vyayam जो हैं वो हमने सब किए। अब साथ में करते हैं खड़े होके करने वाले आसन। तो सबसे पहला आसन बच्चों की हाइट के लिए, कंसंट्रेशन के लिए ताड़ आसन का अभ्यास। दोनों पैर नजदीक, हाथ साइड से खिंचे हुए, सहजता के साथ ऊपर उठाएंगे, दोनों हाथों को इंटरलॉक करेंगे, उंगलियों को श्वास भरते हुए पूरा खींच के ऊपर, पूरा ट्विस्ट कर देंगे, खींच देंगे, सॉरी स्ट्रेच कर देंगे शरीर को, और पंजे पंजे पे आ जाएंगे एकदम से, धीरे से वापस, और एक बार फिर से हम श्वास भरते हुए पूरा प्राण को महसूस करते हुए, क्योंकि प्राणों का ही खेल है, अदरवाइज तो सारी एक्सरसाइज जिम में बहुत हार्ड हार्ड कर सकते हैं, लेकिन प्राणों के साथ मेल करके जो अभ्यास है वही योग है। और इस योग विधा के साथ ही हमें स्वस्थ रहना है। सबसे पहला आसन बच्चों की हाइट के लिए ताड़ासन इस प्रोटोकॉल में शामिल है। आगे बढ़ते हैं वृक्षासन, संतुलन के लिए बैलेंसिंग पोज। राइट पैर को उठाएंगे पूरा और अपने जंघा के साथ में लगाएंगे साइड में, दोनों हाथों को साइड से उठाया, पूरा ऊपर ले जाते हुए वृक्ष की भांति जड़ हो जाना, हिलना नहीं है, वृक्षासन। धीरे से वापस किसी एक बिंदु पे ध्यान लगाएंगे, बड़ी आसानी से हो जाएगा। अगर मन को एकाग्र करना है तो ध्यान तो लगाना ही होगा। दूसरे पैर से भी करेंगे, शरीर की बैलेंसिंग पूरी करनी है हमें। धीरे से ऊपर, आराम से, कोई तनाव नहीं, कोई खिंचाव नहीं, सहजता के साथ। ये हो गया अपना वृक्षासन का अभ्यास। इसी में खड़े खड़े अभ्यास दो और हैं, पाद हस्तासन, जिसमें पाद मतलब पैर, हस्त मतलब हाथ, पैर और हाथ एक साथ मिल जाए जिससे जितना हो। लेकिन फिर बताएंगे कि जिसको कमर दर्द है उसको ये अभ्यास नहीं करना आगे झुकने का। कमर दर्द वाले व्यक्ति को कभी आगे नहीं झुकना, हर्निया वाले को पीछे नहीं झुकना। जब भी कोई अभ्यास करें ये ध्यान अवश्य रखें। सीधे खड़े हैं, श्वास भरते हुए हाथ ऊपर और खाली करते हुए नीचे, दोनों हाथों को अपने दोनों पैरों की साइड में और नीचे, जितना हो रुकें, धीरे से श्वास भरते हुए वापस। ये पाद हस्तासन का अभ्यास। इसी क्रम में हमने फॉरवर्ड बैंड किया, अब थोड़ा बैकवर्ड बैंड भी करना पड़ेगा, क्योंकि काउंटर पोज है इसमें, बड़ी साइंटिफिक तरीके से ये सारा प्रोटोकॉल बनाया गया है। थोड़ा सा पैरों को खोल लेते हैं ताकि बैलेंस बन जाए। दोनों हाथ कमर के पीछे, श्वास भरेंगे, आंखें खुली रखते हुए सहजता के साथ थोड़ा पीछे, हल्का सा जितना जा सकते हैं बस।
एंड वापस। कमर के लिए बहुत अच्छा अभ्यास। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और इसी में लास्ट आसन इसका खड़े होके करने का, पैर को साइड में खोलते हैं, त्रिकोण आसन। जैसे हमने राइट पैर खोला तो राइट पैर को घुमा दिया हमने, पंजे को, दोनों हाथों को पूरा लेते हैं और धीरे से नीचे इसके ऊपर पैर के सामने हाथ रखते हुए और आसमान की तरफ देखेंगे ऐसे, धीरे से वापस साइड की फैट के लिए, स्ट्रेचिंग के लिए बहुत अच्छा अभ्यास। इसी तरह दूसरे पैर को खोल देंगे ऐसे ही और धीरे से नीचे और दूसरे हाथ को देखेंगे आसमान की तरफ, वापस। हर आसन में जाएं तो कम से कम आधा मिनट तक होल्डिंग करें, तभी जिस हिस्से पे हम चाह रहे हैं असर हो वहां पे असर होगा, अदरवाइज असर नहीं होता उसका। चलिए आगे बढ़ते हैं बैठ के करने वाले आसनों की तरफ। आराम से रिलैक्स होके बैठ जाएं। तो इसमें पहला जो आसन है बैठ के करने वाले आसनों में वो है दंडासन। दंड मतलब एक डंडा, शरीर डंडे की तरह सीधा, पूरे पैर सीधे खिंचे हुए आगे, दोनों हाथ पैरेलल में यहाँ पे खड़े हुए एकदम से और पैर सीधे सामने। ये है दंडासन। ये आपके पूरी मसल्स को, काफ मसल्स से लेकर और आपके ज्वाइंट्स को मजबूत करता है। रिलैक्स। आगे है वज्रासन। वज्रासन पूरे शरीर को वज्र की भांति मजबूत बना देता है। जो खाना खाने के बाद करने के लिए सबसे अच्छा अभ्यास है वज्रासन का अभ्यास। आराम से बैठ जाएंगे दोनों पैरों को मोड़ के, लेकिन घुटने में दर्द जिनका ज्यादा होता है उनको इसको अभ्यास नहीं करना है। वज्रासन में सीना आपका खिंचा हुआ, तना हुआ और बिल्कुल सहजता के साथ। जब भी खाना खाएं उसके बाद ऐसे वज्रासन में बैठ सकते हैं आप आराम से। इसी वज्रासन के आगे चलते हैं शशांक आसन। शशांक आसन, दोनों पैरों को घुटनों के सामने से खोल देते हैं ऐसे, दोनों हाथ ऊपर, इनहेल करते हुए और एक्सहेल करते हुए नीचे, दोनों हाथों को जमीन पे टिकाते हुए पूरा छाती आपकी, ठोड़ी आपकी जमीन की लग जाए यहाँ पे नीचे, बिल्कुल सहजता से खिंचाव महसूस करेंगे पीठ के ऊपर, गर्दन के ऊपर, पूरी रीढ़ के ऊपर, और धीरे से वापस रिलैक्स। इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए उत्तान मंडूकासन का अभ्यास है। उत्तान मंडूकासन, देखो कितने ऋषि हमारे वो थे कि सारी प्रकृति के साथ में लेके, वृक्ष के साथ में जोड़ा वृक्षासन, उत्तान मंडूकासन, शशांक आसन, शशांक खरगोश की, ये मेंढक की तरह से, ये हाथ राइट उठाया पीछे, लेफ्ट उठाया पीछे, श्वास भरा हुआ, सीना तना हुआ, उत्तान मंडूकासन का अभ्यास। रिलैक्स।
और इसी क्रम में बैठे अभ्यास जो हम कर रहे हैं, इसी क्रम में थोड़ा सा और दो तीन अभ्यास हैं, तो पूरे प्रोटोकॉल को हम फॉलो कर लेते हैं। यहाँ पे इसमें है आगे वक्रासन का अभ्यास। वक्रासन मतलब ट्विस्टिंग का अभ्यास। राइट पैर को खड़ा करेंगे लेफ्ट वाले घुटने के पास। जो पैर हमारा खड़ा हो जाता है वो हाथ पीछे जमीन पे, दूसरे हाथ को उठाते हैं, छाती और घुटने के बीच से हाथ को लगाते हैं और जमीन पे यहाँ पे ऐसे टिका देंगे, गर्दन पीछे, पूरी ट्विस्ट, आपकी रीढ़ पूरी ट्विस्ट, हाथों पे प्रेशर, धीरे से वापस। एक साइड से किया है तो दूसरी साइड से भी हमें इसको करना होगा बैलेंस करने के लिए। ऐसे ही दूसरी तरफ से पूरा ट्विस्ट करेंगे और हाथ को जमीन पर पूरा पीछे, रिलैक्स। ये हमारा हो गया वक्रासन। इसी में है फिर उष्ट्रासन का अभ्यास। वो उष्ट्रासन मतलब ऊंट, उष्ट मतलब ऊंट, संस्कृत का शब्द है उष्ट, ऊंट की तरह। पहले अर्धउष्ट्रासन और फिर पूर्ण उष्ट्रासन। अर्धउष्ट्रासन में घुटने पे खड़े होते हैं ऐसे, दोनों हाथों को कमर के पीछे, श्वास भरते हुए, आंखें खुली रखते हुए पीछे जितना जाया जाए आसानी से, और धीरे से रुकते हुए वापस। ये अभ्यास था अर्धउष्ट्रासन। अभ्यास को डायरेक्ट नहीं करवाया, धीरे से करवाया है, ताकि पहले आधा करके देखें और फिर उसके बाद में होता है तो फिर पूरे की तरफ चलें। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, घुटने के ऊपर घुटना खुला रखते हुए राइट हैंड उठाया पीछे, लेफ्ट हैंड उठाया पीछे, अपनी एड़ियों को टच करते हुए पूरा नीचे, गर्दन, छाती, कमर सब एकदम से खिंच जाएगी और सब फिट हो जाएगी। तो ये हमने अभ्यास किए हैं बैठ के करने वाले। अब चलते हैं आगे लेट के करने वाले अभ्यास की तरफ। तो पहले पेट की तरफ लेट के करते हैं और फिर पीठ की तरफ लेट के करते हैं। आइए यहाँ की यहाँ लेटते हैं आराम से, बिल्कुल सहजता से। सबसे अच्छा आसन है ये मकर आसन। मकर मतलब मगरमच्छ। दोनों पैरों के पंजे बाहर हैं, एड़ियां अंदर, हथेली ऊपर नीचे, और आराम से कनपट्टी लगा दें। इस समय हमारा पूरा शरीर जमीन के साथ में, जैसे मगरमच्छ लेटता है वैसे हम लेटे हुए हैं। तो ये मकर आसन का अभ्यास बिल्कुल सहजता के साथ। आगे बढ़ते हैं, दोनों पैरों को नजदीक लाएंगे। भुजंग आसन, भुजंग सांप की तरह, कमर दर्द के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है। दोनों हाथों को साइड में लेके आएंगे और सांस भरते हुए आप पीछे से पैर मिले रहे, बस पूरा सीधा नहीं करना शुरुआत में। लंबर रीजन पे L three, L four, L five जो बोलते हैं वो सब रिलैक्स हो जाएगा। धीरे से वापस, कमर दर्द का निवारण।
जिसको कमर दर्द हो इसका अभ्यास कर ले, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और रिलैक्स करने के लिए वापस से इसी पोज में आ जाए अपना। ये हमारा भुजंग आसन का अभ्यास हुआ। अब सहजता के साथ आगे बढ़ते हैं शलभ आसन। मैंने बताया था कि प्रकृति प्रेमी थे हमारे ऋषि। शलभ मतलब टीडी, टीडी की तरह से पैर पीछे से उठे हुए हैं, टीडी वाला आसन, शलभ आसन। नीचे दोनों हाथ, सांस भरेंगे थोड़ी जमीन पर और सहजता के साथ ऊपर जितना खींच सकते हैं सीधे रखते पैरों को, मोड़ के नहीं करना। थोड़ा सा हाथ का सपोर्ट हो जाए, ऊपर खींचेंगे, रिलैक्स। बहुत बढ़िया। जब आसन करके आए तो वापस मकर आसन में लेट जाना है। ये हमारा प्रोटोकॉल में बिल्कुल कमर के लिए अच्छे अभ्यास शामिल किए गए हैं। और इसी तरह से सहजता के साथ पीठ के बल लेटकर करने के लिए आगे बढ़ते हैं। पीठ की तरफ लेटते हैं, आराम से लेफ्ट टर्न करते हुए लेट जाएंगे सीधे। सबसे प्यारा अभ्यास, सबका सबसे प्यारा अभ्यास शवासन का अभ्यास। पूरा शरीर ढीला छोड़ देना है, हथेली आसमान की तरफ सहजता के साथ। इस अभ्यास को करने का आनंद सभी को, सबको अच्छा लगता है क्योंकि सबसे आसान है। लेकिन इतना भी आसान नहीं, क्योंकि शरीर तो स्थिर कर दिया, दिमाग स्थिर नहीं होता किसी का। इसलिए आंखें बंद रख के सारे विचारों को आने जाने दें और रिलैक्स हो जाएं। शवासन। इसी में आगे बढ़ते हैं पीठ के बल लेट के करने वाले आसनों में। पहले है उत्तान पादासन। पैरों को लगभग 30 डिग्री पे उठाएंगे उत्तान पादासन के लिए। इनहेल करेंगे, लगभग 30 डिग्री यहाँ पर रोकेंगे। अब ये पेट के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है, जिनकी नाभि खिसकती है उनके लिए बहुत अच्छा अभ्यास है उत्तान पादासन का अभ्यास। धीरे से वापस, देखो आसनों का क्रम इतना सहजता से बनाया है। पहले उत्तान पादासन किया 30 डिग्री, आगे बढ़ते हैं अब 90 डिग्री के लिए। 90 डिग्री के लिए अर्ध हलासन, सांस भरते हुए और यहाँ पे फिर खाली करते हुए 90 डिग्री पे दोनों पैरों को लेके जाएंगे। ये अपना अर्ध हलासन कमर के लिए बहुत अच्छा अभ्यास, लेकिन कमर दर्द जिसको ज्यादा हो उसको नहीं करना है। धीरे से पेट के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है, धीरे से वापस। अब जिनको हाई बीपी होता है उनको भी ध्यान रखना है, जिसमें शरीर की तरफ ब्लड का फ्लो ज्यादा हो उन आसनों को नहीं करना है। रिलैक्स।
आगे बढ़ते हैं। कमर के लिए सेतुबंध आसन, दोनों पैर नजदीक, दोनों पैरों को मिलाएं, एड़ियों को पकड़ें और सांस भरते हुए पूरा खींच दे शरीर को ऊपर की तरफ, पूरा ऊपर जितना खींच सकते हैं, लेकिन वजन कंधों पर, गर्दन पे वजन नहीं लेना है इसका। धीरे से रिलैक्स। कमर में एकदम से लगता है कि कुछ असर हुआ है, इसलिए कमर दर्द के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है। और फिर अंत में करते हैं लेटे हुए पवन मुक्त आसन। पवन हवा मुक्त बाहर निकालने का, अपान मार्ग से अपान वायु जो है इसको बाहर निकालने का काम पवन मुक्त आसन से। दोनों पैरों को नजदीक करते हैं, मिलाते हैं यहाँ पे और उंगलियों को इंटरलॉक करके और अपने पास लेके आते हैं और घुटनों को फोल्ड करते हुए नजदीक बिल्कुल। ये है पवन मुक्तासन का अभ्यास, पेट की अपान वायु को बाहर निकालने के लिए। और फिर आराम से आप एक बार फिर से शवासन का आनंद ले सकते हैं। चलिए एक बार शवासन फिर आते हैं। सहज, रिलैक्स, आंखें बंद करते हुए, कोई खिंचाव तनाव नहीं शरीर में, बिल्कुल शांत रह के और धीरे से बाईं करवट लेके बैठते हैं हम यहाँ पे। इस प्रोटोकॉल में हो सकता है हमने कुछ अभ्यास छोड़ दिया हो, क्योंकि कहीं ना कहीं अपना समय की मर्यादा है। वैसे तो पूरा प्रोटोकॉल जो एज पर सिस्टम जो बनाया गया है वो 45 मिनट्स का पूरा होता है, तो उसको सहजता से करते करते 45 मिनट में पूरा होता है। अब आती है क्रिया कपालभाति क्रिया। लेकिन कपालभाति क्रिया जो एक प्राणायाम भी है और क्रिया भी है। कपालभाति में हमें ध्यान जरूर रखना, पहले सावधानी उसके बाद अभ्यास। जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी है और पीरियड्स के दौरान इसका अभ्यास बिल्कुल नहीं करना है। किसी का कोई हार्ट का, कोई पेट का ऑपरेशन हुआ है 3-6 महीने पहले, उसको भी अभ्यास नहीं करना है, या अपने डॉक्टर की सलाह से करें। अदरवाइज सब व्यक्ति बिल्कुल सहजता से करें। हाई बीपी वाले को बिल्कुल सहज भाव से करना है, कोई ज़बरदस्ती या जल्दबाजी नहीं करनी है। किसी भी एक आसन में आप बैठ जाते हैं, ध्यान मुद्रा, वायु मुद्रा, कोई भी एक मुद्रा लगा रहे हैं, अपने शरीर की अवस्था के अनुसार मुद्रा लगा के बैठ जाएं और एक सेकंड में एक स्ट्रोक लगाते हुए सांस को झटके से बाहर फेंकते हुए ये श्वास को आपको बाहर फेंकना है, पेट आपका अंदर, पूरे पेट को बिल्कुल सॉफ्ट करने का काम करेगा कपालभाति। कपालभाति नाम, कपाल मतलब माथा, मस्तिष्क, और भाति मतलब चमक। हिलाएंगे पेट और चमक आएगी माथे पे, क्योंकि खाया मायने नहीं रखता, पचाया मायने रखता है, इसलिए पाचन तंत्र को ठीक करने के लिए कपालभाति का अभ्यास करना है। प्रोटोकॉल के अनुसार कम से कम 20 से 30 स्ट्रोक हम लगाते हैं यहाँ पे कपालभाति अभ्यास के लिए। अदरवाइज इसको आप अपने जो आपको कोई रोग है उसके अनुसार बढ़ा सकते हैं इस कर्म को। 5 मिनट से लेकर 10 मिनट, 15 मिनट, आधा आधा घंटे तक स्वामी जी बोलते हैं कपालभाति करने के लिए। जिनको कोई असाध्य रोग है, कैंसर जैसे रोग है, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा समय तक इसको करना है। तो ये कपालभाति का अभ्यास फिर से एक बार 5 बार स्ट्रोक लगाते हैं बस। जिनको लो बीपी है वो तेज स्पीड से भी कर सकता है इसका अभ्यास, लेकिन हाई बीपी वाले को बिल्कुल सहजता से करना है। कपालभाति ये क्रिया है। और सबसे आगे बढ़ते बढ़ते हम प्राणायाम की तरफ चलें तो प्राणायाम में अनुलोम विलोम, नाड़ी शोधन प्राणायाम, जिससे अपना पूरा ब्रेन एकदम से शांत हो जाए, शरीर में ऑक्सीजन का लेवल बढ़ जाए, एक एक डेड सेल सब एक्टिव हो जाए। अनुलोम विलोम किसी भी एक आसन में बैठे हैं, जो मोड़ के नहीं बैठ सकते कुर्सी पर बैठ कर सकते हैं, कुछ भी नहीं होता लेटे लेटे कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा अभ्यास है अनुलोम विलोम का अभ्यास। राइट हैंड को उठाएंगे, दोनों उंगलियों को मोड़ लें और अच्छा रहेगा, क्योंकि वायु मुद्रा मोस्टली लोगों को घुटनों में दर्द होता है, इसलिए वायु मुद्रा बना के बैठे तो अच्छी बात है। राइट नोस्ट्रिल को बंद करेंगे, लेफ्ट से इनहेल करेंगे पूरा पूरा इनहेल करने के बाद होल्ड करेंगे यहाँ पे, और राइट से फिर एक्सहेल, राइट से इन, लेफ्ट से आउट। ये एक चक्कर पूर्ण हुआ है अपना। प्रोटोकॉल के अनुसार 5 से 10 चक्कर हमें करने हैं, लेकिन ये एक चक्कर पूर्ण हुआ है। इसमें ध्यान क्या रखना है कि जिस नोस्ट्रिल से हमने सांस को भर के शुरू किया है, हमने लेफ्ट से शुरू किया है, राइट से खाली किया और राइट से भर के फिर लेफ्ट से खाली करेंगे तो एक चक्कर माना जाएगा। और जब समापन करेंगे तब भी हमें वहीं पे करना है जहां से हमने शुरू किया है। तो हमने लेफ्ट से इनहेल किया था तो लेफ्ट पे छोड़ के ही समाप्त करना है, ये नहीं कि बीच में छोड़ के चले गए। और जो ध्यान रखने की बात इसमें क्या है, शुरुआती दौर में हम इसको थोड़ा सा करते हैं जब आवाज आती है सांस की भरते हुए कि कैसे जोर लगा के भरते हैं और जोर लगा के ही खाली करते हैं, लेकिन जब अभ्यासी हो जाते हैं, थोड़े दिन अभ्यास करते हैं, तो इतनी सहजता से करेंगे कि सांसों की जाने की और बाहर निकलने की आवाज़ ही ना आए। इसका एक पूरा सिस्टम होता है सांसों की होल्डिंग का, लेकिन वो बड़ी आगे की बात है। तो सहजता के साथ अनुलोम विलोम का अभ्यास हमें करना है, ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा अभ्यास है। इसका समय मैं बता रहा था मिनिमम पाँच मिनट से लेकर दस मिनट पंद्रह मिनट जितना आपको जरूरत लगती है उतना करें। और एक बार आनंद आने लग गया तो फिर आप करते रहेंगे आराम से, कोई लगेगा ही नहीं समय लग गया है। कोई भजन सुनते सुनते इसका अभ्यास कर सकते हैं। ये अनुलोम विलोम के अभ्यास के बाद में है शीतली और शीतकारी। गर्मियों के दिन हैं, गर्मियों के दिनों में शरीर में गर्मी बढ़ी हुई है, पानी की डिमांड होती है बार बार, उसके लिए हमें शीतली के प्राणायाम कर सकते हैं। जीभ को बाहर निकालते हैं, फोल्ड करने की कोशिश करते हैं और उसके बाद उसमें से हवा को अंदर ले जाते हैं। ये थोड़ा सा टिपिकल काम हो गया। इस ये अगर नहीं हो पाता है तो सिंपल अभ्यास क्या कर सकते हैं, शीतकारी, दोनों दांतों को मिला के ऐसे और सांस भरेंगे आराम से और पी जाएंगे श्वास को अंदर और फिर नाक से बाहर निकाल देंगे। शीतलता महसूस होगी अलग से। अगर आपको पानी की डिमांड कर रहा है शरीर तो थोड़ी देर में ऐसा लगेगा कुछ ठंडक गई है। एक बार करके देखेंगे सभी, भले ही कैसे करेंगे, दांतों को दबा के पूरा इन करेंगे श्वास को और फिर सहज से। ये शीतली और शीतकारी के अभ्यास जो शीतलता प्रदान करते हैं। अपने शरीर में जो अपनी नोस्टिल है दो हैं, लेफ्ट और राइट, चंद्र नाड़ी और सूर्य नाड़ी। लेफ्ट वाली शीतल है और सूर्यदेव गर्म है। अगर और शीतलता शरीर में बढ़ानी है तो आप अपना चंद्रभेदी का अभ्यास कर सकते हैं, लेकिन वो प्रोटोकॉल में अभी शामिल नहीं है, इसलिए हम उसका अभ्यास अभी नहीं कर रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं भ्रामरी के अभ्यास के लिए। भ्रामरी का अभ्यास भंवरे की तरह गुंजन करने का अभ्यास। एक उंगली को माथे पर, तीन उंगलियों को आंखों पर ढकते हुए, अंगूठे से कान का ढक्कन बंद करते हुए सहजता के साथ सांस भरेंगे पूरा और भंवरे की तरह गुंजन करते हुए श्वास को बाहर करेंगे।
पूरा दिमाग में वाइब्रेशन होने से पूरे मस्तिष्क रिलैक्स हो जाता है भ्रामरी के अभ्यास से। आंखें बंद रखते हुए आगे बढ़ते हैं ध्यान के लिए। सहजता से बैठ जाते हैं अपने किसी भी एक आसन के अंदर, कमर गर्दन बिल्कुल सीधी रखते हुए, चेतना सारी आज्ञा चक्र में, जहां पर तिलक लगाते हैं वहां पर ध्यान लगा के कोशिश करेंगे। तीसरी आंख की तरफ देखने की कोशिश करते हैं इसमें, और मन ही मन उस परमपिता परमेश्वर का ध्यान करते हैं जिसने हमें इस सृष्टि पे भेजा है, ये मानव शरीर दिया, उसका बारंबार धन्यवाद। अपने आप को एक स्वस्थ शरीर महसूस करें। पवित्र आत्मा, उस परमपिता परमात्मा का रूप, मैं उसी का अंश हूं। मैं भूल कर भी कोई गलती ना करूं, भूल कर भी कोई भूल ना हो, जो हुआ परमात्मा उसे माफ करें और मुझे सद्बुद्धि देते हुए आगे बढ़ाएं। बिल्कुल शांत, मस्तिष्क के बीच में उजाले को महसूस करें। सब करेंगे, आंखें बंद, तिलक वाली जगह पे उजाला। देखो हमारी भी तीसरी आंख खुलेगी। वहां पे जो रोशनी आपको दिखाई दे रही, जो कलर्स आपको दिखाई दे रहे, उनको महसूस करना है। कलर को, कुछ हमारी तरफ आएगा, कुछ हमसे दूर जाएगा। इस सारे भाव को महसूस करना है। शरीर में कोई वजन नहीं है, बिल्कुल हल्का शरीर है हमारा, ऐसा महसूस करना है। और इस प्रकार से ध्यान के अभ्यास में होते हुए उस परमपिता परमात्मा का धन्यवाद करते हुए प्रार्थना के साथ आगे बढ़ते हैं। बीच में बंद आंखों से ही आपको मन ही मन संकल्पित भी होना है कि मैं अपने राष्ट्र के प्रति, अपने कुटुंब के प्रति सच्ची निष्ठा रखूंगा। मैं सर्वदा अपनी सोच में संतुलन बनाए रखूंगा। ऐसा भाव मन में रखते हुए दोनों हाथ को जोड़ते हैं प्रार्थना के लिए, सब किस मंगल कामनाओं के लिए। लंबी गहरी श्वास के साथ ओम का उच्चारण करते हैं।
सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति शांति। दोनों हाथों को उठाएंगे, पूरा रब करते हुए एक बार पूरी ऊर्जा को अपनी आंखों पे लगाते हुए महसूस करेंगे। पुनः एक बार दोनों हाथों को रब करते हैं, चेहरे पे, गर्दन, कंधे, छाती, पेट से होते हुए, पीठ से होते हुए, दोनों पैरों से, और धरती माँ को प्रणाम करते हैं झुक के कि सब कुछ इसी धरती माँ का है। रिलैक्स और धीरे से अपनी आंखें खोल लेंगे। ओम नमस्ते सभी को।
दोस्तों, अभी डॉक्टर युद्धवीर जी से आपने सारे आसन जो भी प्रोटोकॉल में आते हैं वो बहुत सारे आसन जो है आपने सीखे हैं, समझे हैं और किन-किन बीमारियों में वो उपयोगी हैं यह भी समझा है। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि हम अगले सप्ताह फिर डॉक्टर युद्धवीर जी को बुलाएंगे और विभिन्न बीमारियों में जो लाभदायक हो सकते हैं उन आसनों के बारे में बात करेंगे। चूँकि आज योग दिवस है, योग दिवस के बारे में हमने बात की है, तो योग दिवस का जो प्रोटोकॉल है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसके बारे में बात की है और जिस अच्छे तरीके से आपने समझाया है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर युद्धवीर जी। आपने जिस तरह समझाया है सब लाभान्वित हो गए, ऐसी हमारी उम्मीद है। आप यहाँ तक आए एनजेपी स्टूडियो में, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आने समय दिया हमें, और बिल्कुल जैसा कहा आगे फिर कभी आएंगे इस सीरीज में, लेकिन अभी के लिए ये हमने सिंपल आसन जो प्रोटोकॉल के अनुसार थे वो किए, बाकी एडवांस आसन बहुत होते हैं, क्योंकि हमने बताया योगासन खेल को हम बढ़ावा दे रहे हैं। अपना एक सेंटर चलता है जिसमें हम स्पेशल बच्चों को ट्रेन करते हैं खेलने के लिए, तो वो कभी फिर कभी मौका लगेगा, भाई साहब जैसे मौका देंगे आदरणीय महेश जी, वैसे फिर कभी मिलते हैं आपसे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्ते।